madhyapradesh के रतलाम में यूरिया की कालाबाजारी को लेकर प्रशासनिक अधिकारियों का ऐसा एक्शन देखने को मिला है जो किसी फिल्मी सीन से कम नहीं है। दरअसल यहां पर कालाबाजारी की शिकायत के बाद खुद तहसीलदार और उनकी टीम ने किसान का भेष रखा और यूरिया खरीदने के लिए दुकान पर पहुंच गए। इन लोगों को देखकर दुकानदार भी धोखा खा गया और आम किसानों की तरह इन्हें भी यूरिया की दोगुनी रेट बता बैठे। मुनाफा वसूली का यह खेल सिर्फ एक ही दुकान नहीं बल्कि तीन दुकानों में देखने को मिला, जिसके बाद अधिकारियों ने मौके पर ही कार्रवाई करके इन्हें कालाबाजारी करने की सजा दे दी और तीनों दुकानों को सील करने के साथ इनके संचालकों के खिलाफ पुलिस में एफ I R भी दर्ज करवा दी।
तहसीलदार साहब के पास में एस डी एम साहब साहब के रिपोर्ट आई है कि वहाँ ज़्यादा कीमत से यूरिया बिक रहा है, तो तहसीलदार साहब ने भेजा है ख़रीदने के लिए कि आप यूरिया ख़रीदो, क्या भाव लेते हैं।
आप पहुँचे तो किस रेट के अंदर बात हुई?
कितनी बोरी ली आपने?
एक बोरी ली, दो का बोला नौ सौ रुपये, एक बोरी ली साढ़े चार सौ रुपये।
हम्म।
वैसे वैसे रेट क्या है?
यूरिया श्री राम यूरिया बारी रेट तो दो सौ छाछठ पिचहत्तर की आती है, पौने तीन सौ की।
शहर में इस तरह की कालाबाजारी और चल रही है क्या?
ऐसा बता पूछा है, किसान बोल रहे हैं कि दो तीन जगह मिल रहा है, तो अभी दो जगह आए हैं।
आप सिविल ड्रेस में आए थे या खरीदने?
हाँ, सिविल ड्रेस में खरीदने आए।
मतलब किसान ही लगे आप होंगे।
हाँ, यूँ लेंगे तो अपन को मना कर रहे हैं ना, दो जगह गए तो मना कर दिया पहचानने वालों ने।
आप किसान बन के आए तो आपको दिया।
किसान बन के आए तो बोल रहे हैं कि हाँ साढ़े चार सौ रुपये की बोरी लगेगी एक, कितनी चाहिए बोलो आप, तो मैंने कहा एक चाहिए।
कहाँ से ली थी आपने? कहाँ से ली थी?
ये किसान बीज भंडार पुरानी धान मंडी जावरा।
लगातार शिकायतें मिल रही हैं कि यूरिया की शॉर्टेज करते हुए और उसको ज़्यादा कीमत में बेचना ये दुकानदार कर रहे हैं। तो इसी स्थिति में हमने हमारे जो उपभोक्ता हमारी तरफ से बनाकर दुकानों पर भेजे हैं, तो इन दो दुकानों पर एक तो किसान बीज किसान बीज भंडार और चपड़ोत, यहाँ पे हमारे दो अलग अलग उपभोक्ता हमने बनाकर भेजे थे, जिसमें से दोनों जगह नौ सौ नौ सौ रुपये में यूरिया बेचा गया है, जिसकी एम आर पी जो है दो सौ सत्तर रुपये है। आ, अभी कार्रवाई चल रही है, पंचनामा लिख रहे हैं, जो भी कार्रवाई होगी।
कब किस तरह की शिकायत थी आपके पास, कब से चल रही है इस तरह की कालाबाजारी?
शिकायतें कल मिली थी एस डी ओ साहब को, तो उस हिसाब से आज कार्रवाई करी है हमने।
और भी क्षेत्र के अंदर इस तरह की दुकानें हैं, कालाबाजारी पे कब तक और लगाम लगा पाएंगे आप?
जैसे जैसे शिकायतें मिल रही है हमको और वैसे वैसे हम काम हमारे हिसाब से काम कर रहे हैं। हमारे जो एजेंसी है, जांच एजेंसी से पटवारी है, ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी हैं, किसान भी हैं, ये सब भी हमें बता रहे हैं। जैसे जैसे बता रहे हैं हम वैसे वैसी कार्रवाई पूरी तत्काल कर रहे हैं।
ऐसा कोई गोपनीय दल आप बना गठित करके कार्रवाई के लिए कोई दल रवाना करेंगे जिससे तो मालूम पड़ जाए कौन कालाबाजारी कर रहा है?
जैसा मैंने बताया कि हमारे पटवारी हैं, कृषि विभाग के ऑफिसर्स हैं, ये सभी हमारे गोपनीय दल में ही संयुक्त हैं। ये अलग अलग कार्रवाई अपने अपने स्तर पे सभी जांच पड़ताल कर रहे हैं और जैसी जो जांच होती है, अगर ऐसी कोई सूचना मिलती है तो फिर हम खुद मौके पे पहुंच के कार्रवाई करते हैं।
किस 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 तरह के खाद की कालाबाजारी हो रही है?
अभी तो यूरिया का मेन
प्रशासन के इस एक्शन के बाद यूरिया के मुनाफाखोरों के बीच हड़कंप की स्थिति बन गई है। उम्मीद है कि आने वाले समय में ऐसी कार्रवाई प्रदेश के अन्य जिलों में भी देखने को मिलेगी, जिससे किसानों को आसानी से निर्धारित दामों में यूरिया उपलब्ध हो सके। पंजाब केसरी टीवी के लिए समीर खान की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।